हेलो इसकार एक बार फिर से आप सभी का बहुत वह स्वागत है लोदाजी क्लासेस के बीए प्लेटफार्म पर बीए थर्ड इयर के अंतरगत पॉलिटिकल साइन्स में तुलनात्मक बिश्पी सम्विधान वाली सीरीज चल रही थी जिसे हम कंटीन्यू करते हुए एक और ने टोपिक पर आज डिसकस करने जा रहे है डे थर्टीन में इससे पहले बारा लेक्चर हमारे सीरीज के इस सब्जेक्ट के हो चुके हैं यदि अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख लीजिएगा तो आज लेक्चर नम्मर तेरा में हम बात करन हैं अमेरिका की पूरी राणितिक व्यवस्ता की हम बात करेंगे इसमें संपूर्ण जिस प्रकास से हमने ब्रेटेन की राणितिक व्यवस्ता की चर्जा की है अभी तक के लेक्चर लेक्चर नम्मर फर्स्ट से लेक्चर नम्मर ग्यारा तक में ठीके ना ग्यारा तक में त जो भी नए चार्टर मेरे पहली वार मेरे शेशन को देख रहे हैं, पहली वार इस चैनल पर आए हैं, उनको बता दू, भी ये फर्स्ट, सेकिन, थर्ड येर, टीनो ही येर के लिए, ओल्मोस्ट सभी विशे मेरे दुआरा, फ्री ओप कोस्ट, आप लोगों को इसी यूटू मिल जाएंगे, ओल्स सब्जेक्ट मिल जाएंगे, इसके अलावे यदि आप कोई भी छातर प्रतियोगी परिक्षा की तियारी करना चाता है, तो आप लोगों के लिए, मैंने एक दूसरा यूटूब प्लेटफरम बना दिया है, यूटूब चैनल बना दिया है, जिसका न साइन्स के तीनों पार्ट होंगे, इन्वार्मेंट होगा, इकोनोमी होगा, इतिक्स होगा, हिंदी, इंगलिस होगे, सारे सब्जेक्ट में इस चैनल पर देने वाला हों, आप लोगों को भी फिरी ओप कोस्ट है, ठीके ना, टेलेग्राम गुरूप को जोइन करना मस्ट ह है, ताकि आपको डेली क्लासेस आपको वहाँ पर मिलती रहे, चली शुरू करते हैं, अपना आज का सेशन यह आपका सिलेवस है, जिसके अगोडिंग क्लासेस आपकी चल रही है, और इसमें अभी तक हम फर्स्ट यूनिट को पूरी तरह कवर कर चुके हैं, यहना आपकी पूरी तरह कम्प्रीट हो चुकी है, सेकंड यूनिट इस्टार्ट कर चुके हैं, इसमें अमेरिका की सम्मिदान का निर्माण यह हम डिसकस कर चुके हैं, पिछले पिछली क्लास में, और आज हम बात करने वालें, अमेरिका के सम्मिदान से भी important countries हैं उनके सभी सम्मिधानों के वारे चर्चा हम करने वाले हैं तो आपके syllabus के according ही complete session आपका चलेगा किलियर है तो आईए शुरू करते हैं अपना session unit second चल रही है आपकी अभी table of content में बात करें तो आज का session simple सा होगा easy होगा इसमें हमें सिर्फ और सिर्फ अमेरिक संविधान की संविधान पॉइंक्त नमबर टू में देखेंगे चनपर यह पर प्रवुशत्ता में भिजवास यह सब्रवोचेता इसके लाभा दूश परिवरतन संविधान जिसे हम बोलते हैं अध्यक्षात्मक्षाशन प्रणाली है संगात्मक्षाशन प्रणाली शक्ति पृत्रक्रण का सिध्धान तो यह सारे पॉइंट जो है इनको थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं और देखा जाए ना तो यही अमेरिका के संविधान की प्रमुख विशेष्था है अध्यक्षात्मक्षाशन प्रणाली को अगर हम छोड़ दे तो पॉइंट नम्मर पांच वाले को अगर हम छोड़ दें इसकिप कर दें तो सारी विशेष्थाओं को हम यहाँ पर भारती संविधान के अंतरगत ले सकते हैं ठीके आईए एक ही करके इनको समझने का प्रिय के शलर में कि प्लिदान है कि अतना चोटा संविधान कि उससे इसे समझे की 405 प्रार संविधान है जिसमें केवल entities कि समझने के संब्सक्रांन हो ता है bender 1395 अनूच्चेत लगवग 400 बोल सकते लोग लगवग 400 अनूच्चेत थे ठीके लेकिन क्या अमेरिका के संविधान में कितने अनुचेद होंगे तो याद रखीगा मात्र साथ अनुचेद साथ आर्टिकल टोटल है अमेरिका के संविधान में अगर हम शब्दों को काउंट करें ना शब्दों को काउंट करें तो चार हजार शब्द है चार हजार शब्द जितना आप exam की copy में लिख आते हो ना उससे भी कम है, तो अमरिका का संबिदान, दुनिया का सबसे छोटा, वो सबसे पुराना, और लिखित संबिदान है, दुनिया में सबसे पहले लिखा गया संविदान था यह पहला तो सबसे पुराना लिखित संविदान है इसके अलावा दुनिया का सबसे छोटा संविदान है जिसमें साथ अनुछेद है सिर्फ 4000 शब्द इस संविदान की अंतरगत है पिछले 210 वरसों में इसमें कुल 27 संसु संशोधन हुए हैं भारती संविधान में 100 से उपर संशोधन निकल चुके हैं अमेंडमेंट ठीक है यह संविधान बहुत ज्यादा छोटा है इसमें 40 से भी कम प्रेश्ट है छपे हुए प्रेश्ट हैं बहुत कम समय में इनको पड़ा जा सकता है अगली विश्यस्ता की बात अमेरिका के संविधान निर्माताओं का लोगतंत्र में पूरा विश्वास था जैसे भारती संविधान निर्माताओं का था इसी प्रकार से इसलिए संविधान की प्रस्ताबना में उन्होंने इस पस्ट कहा क्या का द्याध्यान सुनीगा चुकि संविधान की प्रस्ताब तथा अपने अपने एवॉदे अपनी संतती के लिए स्वतंतर ताके बरदान को सुरक्ष सित रखने के लिए संयूक तराज अमेरिका के संभीधहन को अपनाते हैं तो यहां पर कुल मिला करके अमेरिका वासीओं की ही बात की गई है अमेरिका के लोगों की बात की गई है किसी एक स्टेट की नहीं तेरा ही राज्जों का मिला करके जब एक देश बनाया गया तो उन सबीत अमेरिका बासी मतलब राज संयुत राज अमेरिका के लोगों की इसमें बात की गई है उनके कल्यान की बात की गई ह उनकी और उनकी संतती की सुतंता की बात की गई है तो ये प्रस्ताबना की ये कुछ लाइन है इस पर स्टूप से दर्साती है कि अमेरिका का संविधान किस में विश्वास करता है दोस्तों जन प्रिये प्रवुसत्ता में विश्वास करता है अचाहिए आगे अगली कोई अन इंडियन Constitution को अच्छ से पढ़ा है और मैंने पढ़ाया भी है complete करवाया तो आप लोग को अच्छ से पता होगा कि संविधान की सर्वोच्चता क्या होती है भई संविधान ही सर्वोच्च है अन्य जितनी भी संस्ताइं होती है देश में चाहे वो न्याईपाली का हो चाहे व हो या सर्वोच्च न्याले हो सभी संविधान के अधीन रेकर कारी करते हैं अमेरिका में संविधान के अनुच्छे में कहा भी गया है क्या कहा गया है तो च्छटे अनुच्छे में क्या कहा गया है कहा गया है कि यह संविधान और इसके अनुसार बनाय हुए सभी कानून स इसका सर्वोच कानून होगा लेकिन किसके अंडर में संभिधान के अंडर में अगली अन्य बिशेस्ताओं में दुश परिवर्तन सील संभिधान इसका मतलब होता है कठोर संभिधान इसको आसान सब्दों में कहें तो दुश परिवर्तन सील को हटा करके कठोर कर दीजिए कटोर या रिगिण प्रकृति का है कि इसमें परिवर्तन करना आसान नहीं है इसमें परिवर्तन करना बहुत कठिन कारे है इसलिए इसमें अभी तक लगबग 200 से भी जादा वर्सों में मात्र 27 संशोदन मात्र हुए है वा समझाई जबकि भारती सम्मिधान को उटा करके देख ली जो कठोर भी है और लचिला भी है इसमें अभी लगबग 75 वर्सों में ही 100 से जादा संशोदन हो चुके है असमझाई चली अगली कोई विशेष्टा है अगली है अद्ध्यक्षात्मक्षाषन प्रणाली तो ये अमेरिकी सम्मिधान की एक ऐसी विशेष्टा है या ऐसी विशेष्टा है सम्मिधान की जो भारती सम्मिधान की विशेष्टा से इसको अपने आपको प्रतक करती है सुरिए अमेरिका के सम्मिधान निरमाता देश के लिए एक ऐसी सासन ब्यवस्ता चाहते थे जो प्रजा तांत्रिक भी हो और मजबूत भी हो इस्थाई भी हो समझेगा तो अग किसी भी देश की सासन ब्यवस्ता मजबूत हो या शशक्त हो मतलब इस्थाई हो इसके लिए क्या आवश है कि किसी एक बेक्ति के हातों में सासन की बागदोर हो तब उस देश की सासन व्यवस्ता कैसी हो सकती, मजबूत हो सकती है, इस्ता ही हो सकती है, तो लेकिन साथ ही वो चाते थे कि प्रजातांत्र भी होना चाहिए, मतलब लोगतंत्र भी होना चाहिए उस देश में, जनता को पास भी अधिकार होना चाहिए, मतलब एक व्यक्ति का स राश्ट पती प्रमुक होते हैं सर्वोच शक्ति उनके अंडर में होती है देज की बास्ट बहुंत पती के ध्याद है रास्ट पती के अधिकार है याद कि लेकिन अमेरिका की संसद रास्ट पति को पत से नहीं आटा सकती अमेरिका के सिर्फ महाबियोग चला करके है कलिए रए चली अगला को लेते हैं नेक्स्ट है द्रसhedस्ताओं है संघात्मक शाषन प्रणाली जो कि भारती सम्मिधान में भी जलकती है अमेरिका में ब्रिटेन के विप्री संघात्मक शाषन प्रणाली है क्यों कि ब्रिटेन में संघात्मक नहीं बलकि एकात्मक शाषन प्रणाली होती है अमेरिका में संघात्मक शाषन प्रणाली को ही मतलब कि महाँ पर एक केंद्र होगा और कुछ राज्यों होंगे केंद्र की अलग शक्तिया होगी इसको हम खएंगे शंगात्मक जो चोटे-चोटे राज्यों से अन्य विशेश्ता है लिकित संभीधान दोहरी नागरिकता स्वतंत्र और निश्पक्षिनाई पाली का ये सब क्या है तो ये संघात्मक शाष्ण प्रणाली के ही लक्षड है कि लिए रे तो संगात्मक्षासन प्रणाली के अलावा ब्रेटेन के अमेरिका के संभीधान में अमेरिका की राजनीतिक व्यवस्ता में अन्य विशेशता आई भी है जैसे नागरिकों को सुतनता देना ये ना सरवोच न्याले का मतलब सुप्रीम कोर्ट का एकदम निस्पक होना के लिए और दोहरी नागरिकता देना ये अपने आप में एक अलगी अनूठी विशेशता है अमेरिका के संभीधान की या अमेरिका की राजनीतिक वेवस्ता की इसके अलबबब शक्ती का प्रतकर्ण का सिध्धान्त तो सेजुक्त राज अमेरिका में फ्रांसिसी दार्षिनिक मौन्टेशक्यू द्वारा प्रतिपादित शक्ती सिधान निर्माताओं ने अपने संविधान में अपनाया है सिधानत की अनुसार वहां मुण यहां कारे पालीका की शक्तिया अलग हो गी इनका ऐक दूसरे पर कोई हर्स्तक चेफ यह घंसब को चलि अगला है इसकी परिभाशत करते हुए है कि गरतंत्र सरकार जिसकी शक्तियों का स्रोत प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जनता का महन समूँ होता है क्या कहा था उन्होंने गरतंत्र को लेकर के गरतंत्र को लेकर उन्होंने कहा कि गरतंत्री सरकार एक ऐसी सरकार होती है जिसमें शक्तिया प्रतेक्ष या प्रतेक्ष रूप से जनता के समू के हातों में होती है संपूर्ण जनता के आतों में होती है पुर इन की शक्तियों का प्रियोग उन लोगों के द्वारा किया जाता है जो पद पर निश्चिस समय के लिए बिटाए जाते हैं जनता के द्वाराई और अपने पद को समालते हैं के लिए रहे दोस्तों इसी प्रकार से मात्र यह आठ जो विशेस्ता है थी अमेरिके संविधान की एक्जाम के पॉइंट ओव व्यू से बस इनकी त्यारी कर लीजिएगा इतना कॉंसेप्ट पर्यापत होगा आपको आज के लिए या इस टोपि नेक्स सेशन में हम पूरे डिटेल में थोड़ा बिस्तार से और थोड़ा से ज्यादा टाइम लेते हुए अम सेप्रेट तरीके से दो टोपिक दिये गया ताकि आप लोग से श्रीकिन वड़ा नहीं कर वाया तो वो नहीं नहीं कर वाया तो इसलिए, में chapter by chapter आप पढ़ा रहा हूँ, नेक्सinement में हम कार्यपालिका की बात करेंगे, इस कार्यपालिका में राश्टर पत्य भोवदे को भी या उनसे संबंदी जो भी टत्य होंगे, उनको भी हम कबर करने का परियास करेंगे, अमेरिकी कारी पाली का next session में होगी जाने से पहले मैं आप लोगों को पिर से एक बार याद दिला दू क्योंकि आप लोग की प्रकरती है नेचर है आप लोगों का बार बार भूल जाते हैं बलकि वाटसब चैनल पर या वाटसब ग्रूप पर इन्वाइट कर रहा हूं जल्दी से वाटसब चैनल को जोइन कल लें जैसे notes की link आपको description में मिलेगी मेरे whatsapp नमर आपको description में मिलेगे अब और भी कई आवशक link है जो आपको इस video की description में मिल जाती है ओके friends मिलते हैं अगले session में next session में बात करेंगे कायरिपालिका की तो चलते हैं और session अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और पहली बार आप चैनल पर आया है पहली बार session को देख रहे हैं तो subscribe जरूर से कले चैनल को next session में मिलते हैं बहुत दन्यवाद thank you thank you so much